नमस्कार प्रकाशक में एक बार फिर बैठक में हम लोग मिल रहे हैं और शाम है 29 अगस्त की अगस्त का महीना बहुत खास रहा क्योंकि अगस्त स्वाधिंता देवस्त होता ही होता है साथ ही हमारी टीम के दोनों जो सदस्ते हैं जो चांद की तरह चमकते रहते हैं दो कुन में उनका चैनल दिनकी अगस्त में होता है तो 11 अगस्त और 19 अगस्त यह दो अगस्त की तारीखें भी खास रही 15 अगस्त के अलावा और बहुत मन था कि इन में सही किसी तारीख में यह कारिकरम किया जाए लेकिन नहीं हो पाया संभब नहीं हो पाया खैर जब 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 जो जो होना है तब तब वो होता है तो अब यह हो रहा है और जो हो रहा है उसका नाम हम बता दे हलाकि कोस्टर्स में हम लोगों ने खास तोर से इंगित किया था पूनम पाठक जी की लिखी हुई कहानी है विडाई की रूलाई आज उसको पढ़ने वाले हैं हम लोग और हमारे साथ पूनम एहमद जी है पूनम पाठक तो सबसे पहले मैं पूनम एहमद जी से कहूंगी कि वो कुछ नहीं इस बारे में आप सभी उपस्के दोस्तों को एक बार फिर खार्थी कभिनंदन आप सब का फिर एक बार बैठक में स्वागत है मैंने कभी सोचा नहीं था कि कोई लड़की अपनी विडाई में रोने की ऐसी तयारी भी कर सकती है पर जब यह कहनी पढ़ी तो पता चला कि वाह ये भी हो स करता है आज की कहानी एक बार जरूर याद कर लिजिए अब आप कहानी सुनिए है दन्यवाद पाठा जी से मैं कहूंगी कि वह कुछ कहेंगी अभी आप सभी प्रिये दोस्तों को साधर नमन और अभिनेंदन करती हूं स्वागत करती हूं आपका हमारी प्यारी सी बैठक मे कर से और राजुल जी का बहुत बहुत धन्यवाद एदा करती हूं कि उन्होंने आज अपनी बैठक को मेरी कहानी से सजाया है और ये चोटा सा हासिवेंग टाइप से लिखा हुआ है और आशा करती हूं आपको पसंद आएगा आपके होटों पर हलकी सी मुस्कान तेरेगी बस यही मेरी मेनत रहेगी मेनत की फॉल रहेगा मेनत का थैंक्यू सो मज़ दोस्तों हमारे साथ इस समय जूड़ चुकी है पलबी कुंदीर जी हिना अहमद जी सुधा जुगरान जी बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आदरनी संजीर जैस्वाल जी है हमारे साथ नम ट्विंकल है हमारे साथ बहुत-बहुत स्वागत है वशिस्ट पाठक जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका देंरे चुकимости मेरोतरा जी स्वागत है और अब यह कहानी मैं पढ़ना शुरू करने वाली हूं मैं क्या पुनम पाठक जी इस कहानी का वाचर करेंगी तो कहानी विदाई की लुदाई पुनंग बाठक चेटी देखी हूँ आज तयार होकर आही गई मेरी शादी की सीडी फक्त तेरे के दोरान माई के आई मैं अपनी पेस्टी रिंकों के साथ शादी की सीडी देख रही हूँ बीच बीच में हमारे कहकों से पूरा घर घुंज उठता है सची कितना मज़ा आ रहा है एक एक रीच रिवास को अब एंज्वाई कर पा रही हूँ और सबसे आखरी में ये विदाई की रस्म सियार इतनी हाय तौपा के बाद अखिरकर कितने अच्छे से रोई हूँ मैं है न कहते हुए मेरा बावला मन शादी के मंणब के नीचे जा खड़ा हुआ वहां किसी बाद पर मेरे जोर से हसने पर मां का प्रवचन चालू था देख अभी से समझाए दे रही हूँ तबी तो जाते बाद बिल्कुल रोई नहीं अच्छे से समझ ले परना पता चला उस वक्त भी खीकी करके हस रही है पर क्यों मां अकेला लड़का हुँ वो भी मेरी पसंद का अच्छी जोब और पैसे वाला साथ ससुर इतने सीधे कि अगर मैं रोई तो वो भी मेरे साथ ही रोने लगेंगे पिर क्यों न हस्ते हस्ते विदा हो जाओ अरे ना कटवाईगी क्या हमारे यहां लड़किया विदाई के समय पूरा महला सर पर उठा लेती है देखा नहीं था कुछ सालों पहले तेरी बुआ के शादी हुई थी कितना रोई थी वो अरे मा बुआ तो इसलिए रोई थी कि तुम लोगों ने उनकी शादी उनकी पसंद से न करवा के दुहा जो बुढ़े खडूस से करवा दी थी बिर्चारे बुकका फाड के ने रोती तो क्या करती तभी दादी ने भी मा का समर्थन करते हुए आंखे तरे री अपनी मा की सीख गाट बांदले लड़की हमारी पांदान में बिदा में नहीं रोने को अब शकुल मानते हैं समझी कि या करूं कैसे रों विदाई का तो नहीं मालूम पर फिल हाल मुझे यही सोचकर रोना आ रहा था कि मैं विदापर कैसे रोंगी मैंने अपनी सहली रिंको को धिंजोडा बताना रिंको क्या करूं जिससे मुझे रोना आए अरे ये भला मैं कैसे बता सकती हूँ बोड़ी सी प्रैक्टिस कर रोने की शैद काम बन जाए क्या बताऊं यार आईने में देखकर कई बार रोनी की प्रैक्टिस कर चुकी मगर हर बार नाकाम रही क्या करूँ नहीं रोई तो बड़ा बवाल मर जाएगा दादी बुआ चाची यहां तक की मम्मी ने भी खास इंस्ट्रक्शन्स दिये हैं कि स्टेज पर बैखी खाले खी से ननिपोर्ती रहूं तुम बलकि बिदाई पर काईदे से रोऊं भी ओफो ये काईदे से रोना क्या होता है रोना तो रोना होता है और फिर मैंने कोई PhD थोड़ी का रखी है रोने में इस टॉपिक पर कि तुझे टिप्स दे दो कुछ तो कर यार अगर बिदाई में न रोई तो बड़ी जग हसाई होगी मेरे यहां जब तक महले के आखरी घर तक रोने की चीखें न पहुँच जाएं तब तक बिदाई की रस्म पूरी नहीं माली जाती मेरी मामी की लड़की तो पिछले साल इतना रोई थी कि सुबर की बरात दो पेर तक बिदा हो पाई थी हां ये बात अलग है कि उसका अफेर कहीं और चल रहा था और शादी कहीं और पर मैं क्या करूँ मेरी तो शादी भी मेरी पसंद से हो रही है कहीं कोई रुकावट नहीं कोई जबर्दस्ती नहीं तो आखिर कैसे रोऊं मैं ओफ़ो क्या मुसीबत है ठीक है डेखती हूँ क्या किया जा सकता है दो दिन बाद अपने होने वाले साजन की याद में एक गीत गुंगुनाते हुए में प्रिया बावरी हुई जा रही थी कि रिंकु ने चहकते हुए घर में एंट्री ली ले भाई खुशकबरी है तेरे लिए मिल गई रोने की जादूई चावी चल मेरे साथ देख वैसे तो साथ दिन की ट्रेनिंग है पर मैंने बताया कि हमें थोड़ी जल्दी है तो वो डबल चार्जिज लेंगी और हमारा रेजिस्ट्रेशन कर लेंगी क्या बात करी है ट्रेनी और वो भी रोने की हाँ मेरी जान विदाई में सही से रोने की ये प्रॉबलम अब सिफ तुम्हारी थोड़ी है अब तो ये राश्ट्रिय प्रॉबलम बन चुकी है आज कल दूलनों को उनके मन पसंद दूले जो मिलने लगे हैं अब उने से इसी समस्या से ये ट्रेनिंग सेंटर निजात दिलाता है जो दूलन के साथ उसकी सख्यों को भी विदाई पर कैसे रोना ये सिखाएगा इसका मतलब मैं सही से रो सकूंगी अब है तू नहीं जानती तूने मेरी कितनी बड़ी प्रॉबलम सॉल्व कर दी सची कितनी अच पर डबल चार्जिस मेरा मतलत क्या कुछ कम नहीं हो सकता अगर कुछ कम में काम हो जाए बात ये है अभी मुझे दूसरे बहुत से खर्चे हैं कुछ मैसिंग जूल्री लेनी है बाकी पार्लर का भी पूरा खर्च बचा हुआ है मम्मी से मांग नहीं सकती वो पहले ही कह देख अब तुझ ज्यादा टाल मटवल मत कर डिसाइड कर ले चलना है की नहीं अरे पहले वाँ चल कर देख तो ले फिर बारगेनिंग करती है न ठीक है ठीक है चलना क्यों नहीं तु तु खाम को नराज हो रही है चल बाबा मैं जट कान पकड़ते हुए उसकी स्कूपी पर पीछे बैड़ गई कुछी देर में हम दोनों शहर के प्रतिष्थित मौल के बाहर खड़े थे वहां रेसेप्शन पर बैटी मैडम में हमें एक चाड़ पकड़ाया हमारी आखे चौड़ी होती चली गई रोने के तरीकों को देखकर सिंपल रुलाई शाली इंता से धीरे धीर रोना पाच हजार रुपए मगर मच्छी रुलाई बिना एक भी आशू तपकाए रोने की सिर्फ आवाज निकालना चार हजार रुपए सैलाब ही रुलाई ऐसे जोरों से रोना मानुस सैलाब आ गया हो साड़ी तीन हजार रुपए दाहाडे मार रुलाई रुख रुख कर दाहाडे मारना जैसे कहीं बं के धमाके हो रहे हो तीन हजार रुपए सिसकी रुलाई सिसकते हुए रोना धाई हजार रुपए सम्मिलित रुलाई सभी सखियों सही एक साथ रोना दो हजार रुपए चाहती थी, सुनिये, हमने मगर मच्छी रुलाई का चुनाव कर लिया है, अच्छा, मगर मच्छी रुलाई ठीक है, आपने बताया थे न, आपको थोड़ी जिल्दी है, तो आठ हजार रुपे काउंटर पर जमा करकी अपनी रसीद ले लिजे, और हाँ, और आज इसे प्रै हम, देखे, हसना हसाना बहुत आसान है, मुश्किल है तो रुलाना, वैसे भी, जिन्दगी में एक ही भार का तुम खर्च ही है, फिर आपके नाते रिष्टेदार, जान पहचान वादी, सभी सही लिया, सब के सामने आपकी पर्फॉर्मेंस होने वादी है, तो ऐसे खास भी तो बनता है न, मेरी मानी तो कॉस्ट भी तो बिल्कुल नहीं है, फिर भी अगर आपको लग रहे तो सरावने को पता कर लिजे, सब जगें से ज्याद ही चार्जे से है, अजी नहीं, हमें तो आप पर पूरा भरोसा है, कहीं और जाने की जरूरत क्या है, जान तहां खा रुपे लगा देंगे, पर विजाए में रोने की तो जैसे कोई प्यालियो ही नहीं है, इतनी कजिव से दिखाएंगे कि बस, एक बड़े हॉल में ग्लास पार्टिशन थे, होने वाली तुलहने उसमें अपने-अपने तरीके से रोने में लगी थी, एक बात तो पकी है, सामने वाली लड़कियां जितनी फुहर तरीके से रो रही हैं, उससे रोना कम हसी ज्यादा आ रही है, खैर मुझे इससे क्या, चल भाई, तू भी शुरू हो जा, रो करीब आधे गंटे बाद, हम दोनों वहाँ से निकली, तो ट्रेनिंग सेंटर की सीड़ियां उतरते वक्त, अचानक मेरा पैर फिसला और में लड़कडा कर गिर पड़ी, मेरे पाही पैर की एड़ी हल्की लचक के साथ मोज खा गई, पैर कू पकड़े में दर्ध से बेहाल थी, हाई, इसे भी अभी चोट खानी थी, अरे, कोई नहीं, कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी तो पड़ता है, अच्छा, मुझे अच्छी खादी चोट लग गई, और तुझे मजाग सूच रहा है, देख भाई, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, देख, दर असल मैं यह नहीं चाहती, तु अभी रोकर अपने ये अंसु बेकार जाने दे, सोच, अगर यहीं आंसु विदाई के लिए बचा कर रख लेगी, तो विदाई कितनी बढ़िया हो जाएगी, है ना? हाँ, बात तो तु सही कह रही है, कितना भी दर्द हूँ अप, मैं नहीं रोने वाली, पर दर्द इतना ज्यादा था, कि वहां से घर जाने की बज़ा है, हमें सीधे क्लीनिक जाना पड़ा, गनीमत थी कि डॉक्टर ने सिर्फ बैंडिज बांधी, और चोट पर लगाने के क्ली मलहम दे दिया, और साथ ही आश्वासन भी कि हफ्ते भर में दर्द चला जाएगा, क्लीनिक से निकली तो सर मुदाते ही ओले पड़े की तर्ज पर हजार रुपे की चपत फिर लग चुकी थी, आखिरकार विदा का वो शुब दिन आ ही गया, लेकिन शादी की तमाम र में बेपना हरोती, और शादी की ये आखरी रस्म भी आराम से निकल जाती, लेकिन विदाई के मुहूत में अभी कुछ समेशेश था, इसलिए मैंने अपने आपको बहुत कंट्रोल किया हुआ था, एहतियातन हमने तै कि विदाई के वक्त मेरा घूंगड खूब लंबा र लगी, मैंने भी भर पूर आवाज में अचानक रोना शुरू कर दिया, पर ये क्या, वॉल्यूम कुछ अधिक होने से लोगों के साथ मुझे भी अपनी आवाज थोड़ी अजीब लगी, अधा एक दो लोगों से मिलकर थोड़ी दिर बाद में चुप हो गए, तब ही आठ पास खड़े लोग उसके इस मासूम सवाल पर हस दिये, लेकिन मुझे इतना गुस्सा आया कि उठा के ठपर लगा दू उसकी गाल पर, इतनी मुश्किल से तो रो रही, उसका भी मजाग बनाए दे रहा, मैंने उसे घूंगट के अंदर से ही घूरा, और वो बिना डरे, ब पुक्का फाड कर रोने लगी, अभी ये भी तो बाकी है, सोचती हुई मैं है रान परेशान, उनसे गले मिलने थोड़ा जुकी ही थी, कि उची हिलकी नई सेंडल ने गच्चा दे दिया, और मेरा पैर स्लिप हो गया, भर भर आकर मैं दादी के घुटनों पर आगिरी, आई, एक जोर की चीख मेरे मूँ से निकली, और मैं सिस्किया लेने लगी, आखु में अच्रच का भाव लिये, दादी ने मुझे चुप करवाने की बहुत कोशिश की, पर मुझे न चुप होना था, और न मैं हुई, दरसल गिरने से मेरी उसी के लेड़ी में फिर चोट लग चुकी थी, जो पहले ही तकलीत में थी, एक तो भारी थकान से चूर, उपर से चोट में दर्ड भी बहुत हो रहा था, इसलिए अब मुझे असली का रोना आने लगा, लोग आते गए और गले लगाकर मुझे चुप कर आते गए, और मुझे जितना चुक कराया जाता, उतनी ही जोर से में दाहाडे मारने लगती, इसी बात पर तो सबसे ज्यादा हैरानी मुझे थी, कि सबके रोने पर ठाहा का लगा कर हसने वाली, तुँ अपनी विराई पर इतनी जोर जोर से कैसे रो रही थी, अरे, तो क्या करती, पैर में हो रहा था एक्टिंग करते करते मुझे सची का रोना आने लगा था जो हुआ अच्छा हुआ बहला हो उस ट्रेनिंग सेंटर का जहां जाने से लगी चोट तुझे इतना दर्द दे गई कि तेरी विजाई सबके लिए यादगार बन गई और फिर देखना तेरी शादी की हम दोनों के कहकों से एक बार पूरा घर फिर से घूंज उठा था था थैंक यू दोस्तों तो इस तरह से बिटाई की लुदाई संपन हुई और विल्कुल वैसे ही संपन हुई जैसे कुनम पाठा की चाहती थी इसे इतना सजीव लिखा कि ऐसा लगा कि जैसे यह आप बीती जैसे ही अपना अनुभावी है और बहुत उप्सूरती से लिखा हमारे साथ रंजिना जैस्वाल भी है उन्होंने कहा है कि बाप्रे रूने के लिए भी ट्रेनिंग जी विल्कुल ऐसा होता है और आपने कहानी की हिरोईं थी उन्होंने कितने अच्छी और अच्छे से पर्फॉम किया रोना आप थेमा बिष्ट जी ने सवागत आपका अनामिका सिंग जी है बहुत बहुत सभा जहानिया जी बहुत सवागत नیरजा श्रवास्तभ जी सवागत है आपका कुलिष जोशी जी नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है आपका मिनी सिंग जी हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका जैश विश्व कर्मा जी बहुत स्वागत है आपका मेखा राठी नमस्कार बहुत स्वागत है आपका कांटि लाल जी है नमस्कार बहुत-बहुत स्वागत है आपका कांटि लाल जी इंदु चौबे जी नमस्ते इंदु जी बहुत स्वागत है आपका मन्जु महरोत्रा जी है बहुत स्वागत है आपका और घरसर मैं पीछे प तो बहुत बदल गया है और उस बदलाओं के साथ भी ऐसी यादे हमेशा रह जाती है सुधा जुब्रान जी भी है हमारे साथ बहुत स्वागत है आपका और हमारे साथ है सुनीता माश्वरी जी बहुत स्वागत है आपका सुधा आदेश जी नमस्ते स्वागत है आपका रंजन अजैसवाल जी है वह रोने की भी तालीम कांटिलाल जी ने कहा है इंदू चौबे जी ने कहा है बहुत सुन्दर बाचन बहुत धन्यवाद आपका किना अहमद नेक्स बिजनस आइडिया चा बात है दीप्ती मित्तल जी है बहुत स्वागत है आपका दीप्ती मित्तल जी पलवी जी कहती है कोई दुलन को बताओ विदाई के समय मुझे बुलाले कार में बिठाने से पहले पीजरीन डाल दूँगी नहीं तो इतनी तेज मुता मार दूँगी कि रोना कैसी ना प्लवी बड़ा खतरनाक आइडिया आपने किया है यह संजीड जी ने कहा है बिलकुल नया सब्जेट कभी सोचा भी ना था कि इस पर भी कहानी बन सकती है पुनम जी की प्रजिभा को नमन थांक्यू प्लवी कुंडीर जी कह रहे हैं पुनम अमर जी आपने रिंकू के रोल में जान डाल द रोने की पी तालीम और रहे हैं स्रिष्ट्यू उपाद्या जी कहते हैं कि कहानी बही जो पाठक को बांध ले एक्सलेंट गूनम जी थैंक्यू थैंक्यू तो हमारे साथ दूरे हुए हमारे यह सभी जो परिवार के सदसे हैं उन्होंने आज एक कहानी सुनी राजन तिवा जी हैं नमसे आपका बहुत-बहुत स्वागत है संतोश शुकला जी विविद भारती की बहुत जानी-बानी भुशिका है और इंजा रेडियो की नमसे स्वागत है आपका संतोश जी और निर्जाश्वास्तो जी कहती है राजु जी पूनम एहमाद और पूनम पाठक जी सभी का अभिने लाजवाब रहा बहुत-बहुत धन्यवाद सुधा आदेश जी ने कहा है विदाई की रुलाई सत्मिश बहुत रोचत आज की जनरेशन की सच्चाई की कहानी है तो अब मैं चाहूंगी कि पूनम पाठक जी कुछ कहना चाहें तो जरूर करें इस वारे हैं यह एक्शुली क्या हाथ सिवेंक जैसा कि मैंने बताया आपको और इसका जो मूल स्वरूप है वो ग्रह शुभा में छप चुका है दो-तीन साल पहले हाई हाई विदाई के से आ जानते ही हैं कि एक बहुत ही इमोशनल लमहा होता है हर बेटी के लिए उसके अपनों के लिए और बहुत सारी विदाईय हमने देखी भी हैं तो उन में से कुछ मैं ऐसा लगा कि कुछ हासी या कुछ मजा कैसा अच्छा लगता है लोगों को और कभी मैंने देखा भी ऐसा आठ साल का बच्चा मतलब कह रहा था एक दुलन को तो वो देखकर मन में आया कि काश इसे अपन दूसरी तरह से लिखे हासी ब्यंग के रूप में कुछ हलकेफुल के अंदाज में ताकि बिदाई के समय को भी खुशदवार बनाया जा सके हर बेटी और उसके घरवालों के लिए तो वही एक छोटी सी कोशिश आपके सामने पेश हुई है अनीता सरन जी है हमारे साथ बहुत स्वागत है आपका कांति लाल जी कहते हैं पहले के जमाने में पिता जी माताची को छोड़ने पर रोना आता था आजकल तो 3G, 4G और 5G का जमाना है है अथा है और पर लभी जी ने काया कि आज की शाम चटपती हो वहई है शामला्र राय वंदर रविंद्र जी शामला रवइंदर जी आपका बहुत-बहुत स्वाधत है था है मेहें जी कुछ कहना चाहिए जी जाते हमारी ही अच्छी काहनियां लिखते हैं तो आज Wow किसी हलके फुलके पाहौल के साथ, हलाकि मौका विदाई का था, लेकिन बेटी अच्छे से विदा हो गई, रोग नहीं, तो घर की इजद भी बच गई, और अब कुछ जठा विदी संपन हो गया जैसा कि घर वाले दादी और मा चाह रहें, तो अब सब काहरे जब संपन हो च बहुत बहुत धन्याद, पुली जी ने कहाँ ने कहा है, कहानी को बहुत रोचक तरीके से कने सी, इसके लिए, पुलं जी रहें घन्याद, का थे dalam大 आप तर्मयर्शन, के दार्ण हम आपका थेंच्यू., है कि कई बार अएसा होता है किisiert कि हम जो निसे mentor Twня फिर्ट आस ते हम जो पढ़ते हैं शुक्त में लिखा होता है जो गutने लिणी जाती है vezes कई सुरू पढ़ते समय कुछ और होता है और जब हम पढ़ने लगते हैं तब हमें लगता है कि इस कहानी में कुछ-कुछ चीजें या तो घटाई जाएं या बढ़ाई जाएं तो ये घट बढ़ जो है ये पुनम पाठक ने भी की इसे बेले पुनम एमज जी ने भी की थी अब सर्क कुछ कहानी में या तो संबाद जोड़े गए या संबाद घटा दिये गए और जो थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन का पार्ट होता है उसको भी थोड़ा संबाद में ले दिया गया तो इस तरह से कहानी थोड़ी सी बदल के आप तक पहुंची संतो जी ने कहा है कहानी कमाल सभी बहुत बढ़िया रहे हैं बहुत धन्यवाद वकार रहिमान जी ने कहा है शादार वकार बहुत बहुत स्वागत है रहा है बहुत ज़्यादा है तो कर रहे हैं तो वकार जल्दी आएंगे बैठल से जुडेंगे कुछ ऐसा करेंगे हैं लोग कि वकार एं तो अब आज की शाम को यहीं पर विराम देते हैं आप सभी का बहुत बहुत थी शू मक्छ झाल झाल